हमारे द्वारा कभी भी किसी भी भर्ती परीक्षा संबंधित कोई दावा नहीं किया जाता है, क्योंकि दावा करके पूरा करना या मुकर जाना सरकार का काम है, हमारा नहीं।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel PC Beniwal पर। आगे बढ़ने से पहले आपको ये बात स्पष्ट कर दूं, कृपया वीडियो को अंत तक सुनिएगा, क्योंकि इस पूरी की पूरी वीडियो में केवल एक खबर नहीं, पूरी तीन चार खबरें हैं जो आपके लिए अहम रहने वाली है। हर खबर तक अगर आप बीएड द्वितीय वर्ष के परीक्षार्थी हैं तो आपका पहुंचना बहुत ज़रूरी है। तो निवेदन करूंगा वीडियो को अंत तक देखें, इसके बाद आप वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कर सकते हैं। दोस्तों, राजस्थान प्रदेश में REET शिक्षक भर्ती परीक्षा का परिणाम जारी हो चुका है। ऐसे में करीबन एक लाख युवाओं के भविष्य पर अब संकट खड़ा हो गया है। आखिर वे इस शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल हो पाएंगे या नहीं? कारण इसके कुछ इस प्रकार हैं कि काफ़ी सारे विश्वविद्यालय अभी तक ऐसे हैं जिन्होंने आप बीएड द्वितीय वर्ष के परिणाम तो छोड़िए, अभी तक टाइम टेबल तक जारी नहीं किया है। जिनका टाइम टेबल जारी हो गया है उनकी परीक्षाएं आयोजित हो हो रही है या फिर होने वाली है, और या फिर जिनकी परीक्षाएं आयोजित हो रही थी ऐसे में उनका परिणाम कितनी देरी से जारी होगा। और इन्हीं असमंजस और कसमकस की बातों के चलते बीच में ही माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर ने REET का परिणाम जारी कर दिया। ऐसे में इन परीक्षार्थियों पर अब खतरा मंडराने लगा कि उन्हें इस शिक्षक भर्ती पात्रता परीक्षा में शामिल किया जाएगा या नहीं, क्योंकि काफ़ी युवा जो लंबे समय से इंतजार कर रहे थे कि हम भी आने वाले समय में अच्छी तैयारी कर एक शिक्षक बनेंगे, ऐसे में काफ़ी परीक्षार्थियों ने जी तोड़ तैयारी भी की और काफ़ी अच्छे अंक भी लेकर के आए हैं, और जिन्हों पूरी उम्मीद है कि वो इस शिक्षक भर्ती पात्रता परीक्षा के माध्यम से शिक्षक बनने जा रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं अब ये बात सरकार मानती हुई नज़र नहीं आ रही है। हाल ही में कल ही एक शिक्षा मंत्री जी की ऑडियो भी वायरल हुई जो हमने हमारे चैनल पर भी पोस्ट की है। अगर आपने नहीं सुनी तो अभी ऊपर आई बटन पर क्लिक कर आप उस ऑडियो को सुन सकते हैं। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो इस वीडियो में मैं आपके लिए दो खबरें लेकर के आया हूं। जल्दबाजी ना कीजिएगा, दोनों खबरों को आराम से सुनिएगा और समझने का प्रयास कीजिएगा। सबसे पहली बात तो ये जो खबर निकल के आई है वो ये कि निदेशालय और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड दोनों में असमंजस की स्थिति बन गई है जो अभ्यर्थी है उनकी योग्यता को लेकर के। जी हाँ, मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को ये बात स्पष्ट कर दूं कि यदि आप जो ये है असमंजस की स्थिति, इसको थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिए, क्योंकि ये जो आपकी परीक्षा आपने REET की दी, ये आपने एक नहीं दो परीक्षाओं हेतु दी है। पहली तो है राजस्थान के लिए पात्रता परीक्षा, यानी अध्यापक के लिए पात्रता परीक्षा आरटेट आपने दी है। दूसरी शिक्षक भर्ती के लिए भी आपने यही परीक्षा दी है। अब जो परिणाम जारी हुआ है वो आरटेट का परिणाम जारी हुआ है, यानी कि शिक्षक भर्ती पात्रता परीक्षा का परिणाम बोर्ड ने जारी किया है। ऐसे में बोर्ड का कहना है कि जब पात्रता परीक्षा का परिणाम जारी हो जाए उस समय तक जो बीएड द्वितीय वर्ष के या फिर अध्ययनरत विद्यार्थी हैं उनकी न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता पूर्ण होनी चाहिए, यानी उनका परिणाम आ चुका होना चाहिए। ऐसे में बीएड द्वितीय वर्ष के सभी छात्र राजस्थान शिक्षक भर्ती पात्रता परीक्षा से बाहर हो जाते हैं। में जो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ इसकी जो जानकारी है वो मैंने पूरी की पूरी सूचना और जो आपके लिए खबरें आती है बीएड द्वितीय वर्ष और REET से संबंधित जानकारी वो अपने Telegram चैनल पर मैं अपलोड कर देता हूं। तो Telegram चैनल का लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां से आप Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं। लेकिन उधर दूसरी तरफ निदेशालय का ये कहना है कि जब राजस्थान शिक्षक भर्ती की अपने बात करें, शिक्षकों के चयन की प्रक्रिया की बात करें, तो जो आवेदन है उसका जो परिणाम आएगा, शिक्षक शिक्षक भर्ती पर जो है उसके लिए जो परिणाम आएगा उससे पहले उन्हें न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता कंप्लीट करनी चाहिए। और पात्रता के लिए भी ऐसे कोई मापदंड नहीं है कि जब पात्रता परीक्षा का परिणाम आए उससे पहले न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता उन्हें पार कर ली हो। ऐसी ही कुछ स्थिति पिछले 2018 की जो परीक्षा हुई उसके दौरान भी बनी। फिर इसी असमंजस के चलते निदेशालय ने जो परीक्षार्थी थे अंतिम वर्ष के उन्हें स्थिरता प्रदान की और इस परीक्षा में शामिल किया गया। ऐसे में सवाल खड़ा होता है जो एक दो यूनिवर्सिटी अपने खुद के प्रयासों के चलते या फिर ये कहें तत्परता के चलते बीएड के जो परिणाम जारी कर चुकी है या फिर बीएसटीसी जैसे परिणाम जारी कर चुकी थी, उन्हें लाभ मिलता है, लेकिन कुछ एक यूनिवर्सिटियों की लाचारी और या फिर हम लोग ये कहें कि उनकी निरस्ता अध्याप जो अभी परीक्षार्थी उस यूनिवर्सिटी में इनरोल्ड हैं उनके प्रति देखने को मिली, जिसका खामियाजा सीधा सीधा उन परीक्षार्थियों को भुगतना पड़ेगा। ऐसे में सरकार का क्या रुख रहता है, सरकार को पूर्णतः उन परीक्षार्थियों की बातों को सुनना चाहिए। इसी संदर्भ में उस शिक्षा मंत्री भंवर सिंह जी भाटी ने भी कहा कि हम जल्द ही इस विषय पर निदेशालय और बोर्ड, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से बातचीत कर इसका फैसला निकालेंगे तथा जो इस समय अंतिम वर्ष के परीक्षार्थी हैं उनके लिए जो भी हो सके हम सकारात्मक और नियमों के अंतर्गत कार्रवाई करने का पूरा प्रयास करेंगे। ये तो था उच्च शिक्षा मंत्री भंवर सिंह जी भाटी की ओर से। लेकिन आप लोगों के लिए एक और अच्छी खबर जिसका मैंने आपको वादा किया था वो भी आपको अभी सुनाई देता हूं। जैसा कि मैंने आपको अपनी पूर्व की वीडियो के माध्यम से बताया था, मैं आपके लिए पूरा प्रयास कर रहा हूं, कुछ छात्र नेताओं और संगठनों से भी बात करने की कोशिश कर रहा हूं। ऐसे में मैंने आपको पूर्व में अवगत करवाया था कि उपेंद्र जी से मेरी बातचीत नहीं हो पाई, इस संबंध में मैंने काफ़ी कोशिश की, लेकिन असलम जी से मेरी इस संबंध में दो तीन बार बात हुई, उनका सकारात्मक रुख था जो आपको कल उनके ट्वीट और Facebook पोस्ट के माध्यम से देखने को मिला। तो मैं भी आज अपनी इस वीडियो के माध्यम से आप सभी से निवेदन करता हूं कि कल असलम जी ने आठ नवंबर को 11 बजे अपने जयपुर प्रदेश कार्यालय में एक मीटिंग बुलाई है। कम से कम जो परीक्षार्थी जयपुर के बीएड द्वितीय वर्ष के परीक्षार्थी हैं, आप लोग वहां पर जाइए, उनकी जो मीटिंग है उसमें हिस्सा लीजिए और आपको भी अपने विचार रखने का मौका मिलेगा। जब तक आप खुद के लिए खुद आगे नहीं बढ़ करके आओगे तब तक मैं ये कहूँगा कि आपका प्रयास सफल नहीं हो सकता। आपके लिए कोई तब लड़ता है जब आप स्वयं के लिए लड़ने के लिए तैयार हो। तो एक बार फिर यही कहूँगा, जो जयपुर के कम से कम है वो परीक्षार्थी जरूर बीएड द्वितीय वर्ष के परीक्षार्थी जाकर के उस मीटिंग में हिस्सा लीजिए। क्या परिणाम आता है, यदि आपको अच्छा लगे तो आप उनके साथ बढ़िए, वरना आप अपनी अलग से लड़ाई चलते जाइए। लेकिन जो आपका साथ दे रहा है उनका साथ आप लीजिए, मैं यही कहूँगा। चलिए इसी प्रकार की वीडियो के साथ एक बार फिर मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।